हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel SCS education के लाइव क्लास में। दोस्तों, आज जो है हमारा बृहस्पतिवार है, इसलिए आप लोगों का केमिस्ट्री का जो क्लास है वो बीच में रह गया और आज से हम लोग हिस्ट्री को स्टार्ट कर रहे हैं। फिर जब मेरा मंडे आएगा तो हम लोग फिर से केमिस्ट्री को देखेंगे। तो मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे आप लोगों को केमिस्ट्री मतलब साइंस पेपर पढ़ाया जाएगा और थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे ये तीन जो सैटरडे और संडे ये चार दिन जो आप लोगों को सोशल साइंस पढ़ाया जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग हमारे क्लास को रेगुलर अटेंड कीजिए। तो मैं आप लोगों को आज सोशल साइंस का जो पार्ट थर्ड है हिस्ट्री का वो हम लेके आ रहे हैं। इससे पहले हम लोग जो है हिस्ट्री के पार्ट टू को, पार्ट वन और पार्ट टू सेकेंड चैप्टर को देख चुके थे। अगर नहीं देखे हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। अगर आप लोग वहां नहीं देखे तो मैं आप लोगों को अभी रिवाइज करा देता हूं पहले दो पार्ट को, जिससे आप लोगों को के माइंड में जो है उसकी पूरी डिटेल्स आ जाए। तो मैं पहले जो है आप लोगों को पहले जो पढ़ाया था उसको लास्ट क्लास में जो डिस्कस किया था, किया था हिस्ट्री पेपर को, हम लोग पहले उसको जान लेते हैं। तो दोस्तों, आज हमारा मैथ का क्लास स्टार्ट होने वाला था, लेकिन आज किसी कारण से हम लोग मैथ को क्लास को स्टार्ट नहीं किए हैं। आप लोगों को आज ग्रुप में जो है वीडियो भेजा गया था, आप लोग उसे देख लिए होंगे मैं आशा करता हूँ। अगर नहीं देखे हैं मैथ का तो देख ले, क्योंकि कल से जो आपका मैथ का क्लास होगा उसमें जो है आपको उस वीडियो से ही कुछ सहायता मिलेगी, क्योंकि मैंने वहाँ कुछ पढ़ा दिया है। आज मैं जो कल क्लास लूँगा उससे थोड़ा सा आगे लूँगा। तो मेरा मैथ का क्लास कल तीन बजे अपलोड होगा, वह लाइव अपलोड होगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं कल मैथ की क्लास में, लेकिन अभी हम लोग हिस्ट्री के क्वेश्चन को देखते हैं। तो हिस्ट्री में सेकंड चैप्टर पार्ट थर्ड है, samajwad ewam samyavad, पार्ट थर्ड हमारा चैप्टर टू का है। तो पहले हम लोग पिछले क्लास को डिस्कशन करते हैं। क्या आप लोग क्लास करने के लिए तैयार हो चुके हैं? अगर हो गए हैं तो हम अपने क्लास को अब स्टार्ट करते हैं। तो कल हम इससे पहले क्लास में, लास्ट क्लास में हम लोग डिस्कस किए थे यूटोपियन समाजवादी, ये पार्ट वन में मैंने डिस्कस किया था और जो इंपॉर्टेंस पॉइंट था मैंने उसको यहाँ लेके आया हूँ और सारे इंपॉर्टेंस पॉइंट्स को हम लोग यहाँ डिस्कस किए हैं कि एक एक इंपॉर्टेंस पॉइंट को जो आपके एग्जाम में के लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहला पॉइंट हो गया यूटोपियन समाजवादी। क्या यूटोपियन समाजवादी, ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि यूटोपियन समाजवादी क्या है, इसके बारे में लिखे या यूटोपियन समाजवादी को विस्तार में लिखे। तो इसलिए मैं आप लोगों को अभी सब्जेक्टिव के लिए जो इंपॉर्टेंस क्वेश्चन है लास्ट क्लास में जो डिस्कस किया था, आप इसका विस्तृत जानकारी के लिए हमारे पार्ट वन और पार्ट टू दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, हिस्ट्री का देख सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको वहाँ थोड़ा शॉर्ट में बता देता हूँ। तो यूटोपियन समाजवादी, प्रथम यूटोपियन समाजवादी एक फ्रांसीसी विचारक था जिसका नाम था सेंट साइमन। पहला यूटोपियन समाजवादी विचारक कौन था? सेंट साइमन। आप ये नाम याद रखेंगे, ये भी ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है। और सभी स्टूडेंट जो क्लास को नहीं कर रहे हैं, या आपके दोस्त हैं, या आप उसको जानते हैं, और या जो करना चाहते हैं, आप उसे बता सकते हैं हमारी क्लास को ज्वाइन करने के लिए। हमारा क्लास फ्री ऑफ फंड है, क्योंकि अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स नहीं देख रहे हैं, लेकिन उसके लिए ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसकी बहुत ज़्यादा पढ़ाई अगर आप लोग पढ़ते हैं तो आप लोगों की बहुत ज़्यादा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगी।
तो प्रथम यूटोपियन समाजवादी कौन था? एक फ्रांसीसी विचारक सेंट साइमन था। और इसका मानना था कि राज्य एवं समाज को इस देश से संगठित करना चाहिए। राज्य और समाज को इस देश से संगठित करना चाहिए कि लोग एक दूसरे का शोषण के बदले मिलजुल कर प्राकृतिक का दोहन करें और समाज के निर्धन के वर्ग के भौतिक एवं नैतिक उत्थान के लिए कार्य करना चाहिए। उसने प्रेरित किया था कि प्रत्येक को उसकी क्षमता के अनुसार और प्रत्येक को उसके कार्य के अनुसार आगे यही समाजवाद समाजवाद की एक मूल्य धारा बन गई। किसका दोस्तों? यूटोपियन समाजवादी का। तो ये मैंने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था यूटोपियन समाजवादी। तो चलिए दोस्तों अब हम और देखते हैं क्या सब डिस्कस किए थे। और लास्ट क्लास में देखते डिस्कस किए थे, ये आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मार्क्स ने एंगल्स के साथ साम्यवादी घोषणा पत्र की घोषणा 1848 ईस्वी में की थी। ये भी मैंने आप लोगों को पिछले क्लास में बताया था। यहाँ मैं पिछले क्लास का ही डिस्कशन कर रहा हूँ अभी कि आप लोगों को एक बार रिवाइज हो जाए, क्योंकि बहुत लॉन्ग टाइम के बाद, तीन दिन के, चार दिन के बाद आप लोग हिस्ट्री को देख रहे हैं तो आप लोग कुछ भूल गए होंगे इस चैप्टर से रिलेटेड, इसलिए मैं आपको पहले पीछे का कुछ रिवाइज करा देता हूँ। तो मार्क्स ने एंगल्स के साथ अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में साम्यवादी घोषणा पत्र प्रकाशित किया था। इसे आधुनिक साम्यवाद का जनक कहा जाता है। उसके बाद इसका दूसरा है जो आपको पूछता है बार बार दास कैपिटल। तो दास कैपिटल पुस्तक की चर्चा अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई थी। ये आप लोगों को याद रखना है। दास कैपिटल, दास कैपिटल नामक की पुस्तक की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई थी, जिसे साम्यवादियों का बाइबिल कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? साम्यवादियों का बाइबिल। किसको? दास कैपिटल को। तो ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है कि साम्यवाद का, साम्यवादियों का बाइबिल किसे कहा जाता है? तो दास कैपिटल को, जो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। ये भी हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे। उसके बाद हमने पढ़े थे बोल्शेविक क्रांति या रूसी क्रांति की क्या सब कारण थे। ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पूछा जाता है। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको पॉइंट डिस्कशन किया हूँ, इसके बारे में मैंने विस्तार से पार्ट टू में बताया है, आप लोग देख सकते हैं। जब आप आई बटन पर क्लिक करके देख ले या मेरे प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो यहाँ मैंने बोल्शेविक क्रांति के कारण आप लोगों को समझाया। पहला क्या था रूसी क्रांति के कारण? जार की निरंकुशता एवं जार की निरंकुशता एवं अयोग्य शासन पहला कारण था। दूसरा कृषकों की दयनीय स्थिति, तीसरा मजदूरों की दयनीय स्थिति, चौथा औद्योगिकरण की समस्या, रूसीकरण की नीति और विदेशी घटनाओं का प्रभाव। ये सब जो है रूसी क्रांति के एक मुख्य कारण था, जिसमें विदेशी घटनाओं के कारण में क्रीमिया का युद्ध था, उसी में दोस्तों खूनी रविवार की घटना हुई। तो ये सब जो है रूसी क्रांति के एक मेन कारण थे। अगर आपसे रूसी क्रांति के कारण पूछे तो आप लोग उसके पॉइंट को डिस्कशन करके उसके बारे में एक दो लाइन लिख सकते हैं, तो आपको नंबर अच्छा मिल जाएगा। और ये क्वेश्चन आपसे पाँच नंबर में पूछा जाता है।
तो हम लोग ये भी पिछले क्लास में डिस्कस किए थे। अब हमने पिछले क्लास में एक और क्वेश्चन को डिस्कस किया था जो आपके लिए इंपॉर्टेंस है, वो भी मैंने आज आप लोगों को बता देता हूँ। तब हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। मतलब जो दोस्तों आज जो हम लोग जो जानेंगे उससे आगे जानेंगे। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था जिसको मैंने एक बार कवर कर देता हूँ। तो जैसे खूनी रविवार 9 जनवरी 1905 को लोगों के समूह रोटी दो के नारे के साथ सड़कों पर प्रदर्शन करते हुए सेंट पीटर्सबर्ग स्थित महल की ओर जा रहा था। किधर दोस्तों? सेंट पीटर्सबर्ग जो महल है उस जिसमें राजा रहते थे रूस के सम्राट, उसकी ओर जा रहा था। परंतु दोस्तों जार की सेना जो है निहत्थे लोगों पर गोलियां बरसा और जिसमें हजारों लोग मारे गए। इसी ये जो है पुराने कैलेंडर, नए कैलेंडर के अनुसार 22 जनवरी और पुराने कैलेंडर के अनुसार 9 जनवरी 1905 था। और इस दिन जो दोस्तों रविवार था, इसलिए इसका नाम पड़ गया खूनी रविवार। इसको हम लोग लाल रविवार भी कहते हैं। तो यह आपके लिए एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, लाल रविवार या खूनी रविवार किसे कहते हैं, ये भी आपके लिए एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन बार बार आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आप लोग दे देंगे, खूनी रविवार क्या है। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया खूनी रविवार। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और हम अब आ, आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज के क्लास का पहला टॉपिक है बोल्शेविक क्रांति उन्नीस सौ नवंबर 1917, जिस समय रूस की क्रांति पूरी तरह से संपन्न हुई। ये तो उसके पीछे का बैकग्राउंड थे जो अभी मैंने आप लोगों को बताया, रूसी क्रांति के कारण ये सब पूरी तरह से संपन्न नहीं हुआ था। ये पूरी तरह से संपन्न जो है बोल्शेविक क्रांति नवंबर 1917 में हुई थी। अगर कोई आपसे क्वेश्चन पूछा कि पूरी तरह से रूसी क्रांति कब संभव हुई थी या बोल्शेविक क्रांति, तो हम उसको बोलेंगे नवंबर 1917 ईस्वी में। मैंने पिछले भी क्लास में बताया था कि पूरी तरह से रूसी क्रांति, बोल्शेविक क्रांति का अंत उन नवंबर 1917 में हुआ था। तो हम लोग नवंबर 1917 की अब क्रांति के बारे में समझते हैं और ये आज का आपका टॉपिक अब स्टार्ट हुआ। और यहाँ से आप लोग, इससे पहले हम लोग पिछले क्लास में डिस्कशन किए थे, यहाँ से हम लोग आज के क्लास में डिस्कशन कर रहे हैं और बोल्शेविक क्रांति से हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट होता है। तो दोस्तों हमारे चैनल को अगर आप लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आपका क्लास जो है रेगुलर कंटिन्यू बेस में आता है और मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारा नंबर है जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है nine five seven two double two two three three nine, इस पर मैसेज करके आप हमसे पीडीएफ मांग सकते हैं। अगर कोई आपके दोस्त हमारे इस ग्रुप से ज्वाइन करना चाहता है या आप उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो हम मेरे नंबर पर आपको कहिए मैसेज करने या आप हमें मैसेज उसका नंबर मैसेज कीजिएगा, मैं उसको ऐड कर दूंगा। तो चलिए हम अपने टॉपिक को आज का स्टार्ट करते हैं और बोल्शेविक क्रांति से पढ़ना स्टार्ट करते हैं आज के सिलेबस को।
तो बोल्शेविक क्रांति नवंबर 1917। तो दोस्तों इस समय जो है रूस के राजनीतिक मंच पर लेनिन का दुष्प्रभाव था। किसका? इस समय रूस के राजनीतिक मंच पर लेनिन का प्रभाव था, दुष्प्रभाव मतलब दोस्तों प्रादुर्भाव था वह, जिसमें जार की सरकार ने उसे निर्वासित कर दिया था। कब दोस्तों? जार की जो सरकार थी जो आई थी उसने उस समय के राजनीतिक मंच पर जो लेनिन थे उसको जो है निर्वासित कर दिया। तो ये जो है आपको स्विट्जरलैंड में जाके लेनिन रहने लगे थे 1917 में, जब उसको जार ने निर्वासित किया था। तो उसके बाद दोस्तों जब मार्च में 1917 की क्रांति हुई, तो ये जो क्रांति पूर्णतः संबंध पूर्णतः जो इसकी रूसी बोल्शेविक क्रांति है वह समाप्त जो है आपको नवंबर में हुई थी। इससे पहले मार्च में एक बार क्रांति हुई, मार्च 1917 में। इस क्रांति में दोस्तों जर्मनी की सहायता से रूस पहुंचा। जर्मनी की सहायता से जो है लेनिन जो है रूस पहुंचा। किसकी सहायता से? अगर आपसे ऑब्जेक्टिव पूछा, यहाँ भी अगर आपको ऑब्जेक्टिव बनता है, अगर यहाँ आपको पूछा ऑब्जेक्टिव कि लेनिन जो है किसकी सहायता से रूस पहुंचा, तो हम इसका आंसर देंगे जर्मनी की सहायता से। लेनिन जो है जर्मनी की सहायता से रूस पहुंचा। कब? मार्च 1917 ईस्वी में। इसको जो है वहाँ की जो सरकार थी, जार की सरकार रूस में, वो जो है उसको निर्वासित कर दी थी और वो जो है स्विट्जरलैंड में छिप के रह रहा था। उसके बाद जो है लेनिन ने जब आया वो रिटर्न मार्च 1917 में, तो उसने एक घोषणा की कि रूसी क्रांति खूनी रविवार के बाद, कि अभी तक खूनी रविवार की जो घटना हुई थी उसके बाद उसने कहा था कि रूसी क्रांति अभी तक पूरी नहीं हुई है और दूसरी क्रांति की घोषणा कर दी। उसने कहा कि रूसी क्रांति अभी तक पूरी नहीं हुई है, आप लोग अभी तक पूर्णतः नहीं हुए हैं, और उसने क्या की, दूसरी क्रांति की लेनिन ने घोषणा कर दी। तो अगर आपसे पूछा कि दूसरी रूस में दूसरी क्रांति की घोषणा कौन की, तो वो होगा लेनिन। लेनिन जो है रूस में दूसरी क्रांति की घोषणा की। तो ये आपका आज का कुछ टॉपिक है। यहाँ पर आपका तीन पॉइंट में डिस्कशन किया है। तो अगर आपसे पूछा लेनिन किसकी सहायता से जर्मनी आया, तो लेनिन जो है जर्मनी की सहायता से रूस आया। किसकी सहायता से? जर्मनी की सहायता से लेनिन जो है रूस पहुंचा था। उसके बाद दोस्तों लेनिन ने घोषित किया कि रूसी क्रांति अभी तक पूरी नहीं हुई है। लेनिन ने घोषणा किया कि रूसी क्रांति अभी तक पूरी नहीं हुई है। उसके बाद दोस्तों बोल्शेविक दल का कार्यक्रम स्पष्ट किया जो अप्रैल थीमिस के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसके बाद लेनिन ने बोल्शेविक दल के कार्यक्रम में ये चीज़ घोषित किया था जो अप्रैल थीमिस नाम से प्रसिद्ध हुआ। कौन से नाम से? बोल्शेविक का जो ये कार्यक्रम स्पष्ट किया कि अभी तक रूसी क्रांति पूरी नहीं हुई है, वो अप्रैल थीसिस के नाम से प्रसिद्ध हुआ। अब मैं आपको लेनिन के तीन नारे बता रहा हूँ। लेनिन के जो तीन नारे थे वो है पहला भूमि, दूसरा शांति और तीसरा रोटी। ये लेनिन के तीन नारे थे, भूमि, शांति और रोटी। अगर आपसे पूछा एग्जाम में कि लेनिन के तीन नारे को लिखे तो आप लोग लिखेंगे भूमि, शांति और रोटी। क्या सब लिखेंगे? आपको एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये एक इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस टॉपिक है जो आपके मायने में रखना एक बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछ पूछ देगा एग्जाम में, तो इसलिए ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंस है कि लेनिन के तीन नारे थे, भूमि, शांति और रोटी। तो ये आपके लेनिन के नारे थे। चलिए हम, हम आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं अब अक्टूबर क्रांति। ये हमारा अब नेक्स्ट टॉपिक हुआ क्या, अक्टूबर क्रांति। ये भी आपके लिए एक इम्पोर्टेंस क्वेश्चन बन रहा है और ये भी क्वेश्चन हमसे बार बार पूछता है कि अक्टूबर क्रांति क्या है। कितने लोग जानते भी होंगे, कितने लोग नहीं भी जानते होंगे। जो जो लोग जानते हैं वो अपना आंसर लिख के बोल सकते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो वो हमें समझेंगे जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। तो अक्टूबर क्रांति दोस्तों 7 नवंबर 1917 ईस्वी को पुराने रूसी कैलेंडर के अनुसार 25 अक्टूबर 1917, आप लोग ऐसे ही लिखेंगे अगर अक्टूबर क्रांति आप, अगर आपसे पूछा तो सभी स्टूडेंट्स मेरे बातों को अभी ध्यान से सुनेंगे और लिखेंगे। और मैं आशा करता हूँ कि जो स्टूडेंट जुड़ते हैं वो क्लास को कम से कम अंतिम तक देखें, क्योंकि उसके लिए इंपॉर्टेंस है। अगर वो क्लास को अटेंडेंस बना के चल जाते हैं फिर उसको पीडीएफ नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं फिर से बोल रहा हूँ कि आपका दो दो बार अटेंडेंस लूँगा, अगर आप किसी भी टाइम में मैच नहीं करते हैं तो फिर आपको पीडीएफ नहीं देंगे, क्योंकि बहुत स्टूडेंट बैक चले जाते हैं। तो मैं उसको पूछना चाहता हूँ उसको क्या फ़ायदा मिलता है पीछे जाने से। आप लोग अगर पढ़ेंगे तो ये आपके लिए एक ही एक बेनिफिट है। तो छोड़िए वो सब आप बातों को, हम लोग अब अक्टूबर क्रांति को समझते हैं। तो नवंबर 1917, 7 नवंबर 1917 ईस्वी को पुराने रूसी कैलेंडर, जो पुराने रूस के जो कैलेंडर थे उसके अनुसार 25 अक्टूबर 1917, कब? 25 अक्टूबर 1917 को बोल्शेविक ने पेट्रोग्राफ, पेट्रोग्राद के रेलवे स्टेशन, कहाँ से? पेट्रोग्राद के रेलवे स्टेशन, बैंक, डाकघर, टेलीफोन केंद्र, कचहरी तथा अन्य सरकारी भवनों पर अधिकार कर लिया। किस पर दोस्तों? सभी जगह पर, जैसे में रेलवे स्टेशन हुआ, बैंक हुआ, डाकघर हुआ, टेलीफोन केंद्र हुआ, कचहरी हुआ, ये सब जितने भी सरकारी भवन थे उस पर जो है लेनिन ने अपना बोल्शेविक के फोटोग्राफ ने कब्जा कर लिया। उसके बाद दोस्तों केरेंस्की ने रूस छोड़ के, जो उस समय के तत्कालीन सम्राट थे रूस को, वो रूस छोड़ के भाग गए। इस प्रकार दोस्तों महान बोल्शेविक क्रांति, जिसको अक्टूबर क्रांति कहते हैं, अक्टूबर की क्रांति संपन्न हुआ। ये जो सभी चीज़ पर कब्जा किया, इस पर दोस्तों उसको रूस के जो जनता थे, सर्वहारा वर्ग थे और रूस की जो सेना थी, उन दोनों का साथ मिला था उसे। वो अकेले उस कार्यक्रम को नहीं कर पाए, क्योंकि उसको अगर वह कब्जा करते तो फिर शासक को पता चल जाता था। इसलिए उसमें दोस्तों उसके उस समय जो शासन, जो रूस की सेना थी, उसने भी लेनिन का साथ दिया और वहाँ की जो जनता थी उसने भी लेनिन का साथ दिया, क्योंकि उस समय जो रूस के जो शासक थे वो जो है क्रूर थे और उसको किसी भी प्रकार के वो देवी शक्ति पर विश्वास रख रहे थे। तो इस सब कारण से जो है दोस्तों रूस में क्रांति भड़क रही थी, इसलिए उसको लेने का साथ मिल गया और वह जो है सभी रूस की जनता और सेना जो है रूस इसकी साथ दी और सभी जगह पर वह उसने अपना कब्जा कर लिया और इसके बाद जो है करेंसी के जो है रूस छोड़कर भाग गया। इस प्रकार रूस में दोस्तों क्या हो गया, अक्टूबर क्रांति। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अक्टूबर क्रांति।
अगर आपसे पूछा तो आप लोग ये सब लिख सकते हैं कि 7 नवंबर 1917 पुराने कैलेंडर के अनुसार 25 अक्टूबर 1917 को बोल्शेविक ने पेट्रोग्राड के रेलवे स्टेशन, बैंक, डाकघर, टेलीफोन केंद्र, कचहरी सभी सरकारी भवनों पर अधिकार कर लिया। इसके बाद जो है कंसिके रूस छोड़कर भाग गया। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अक्टूबर क्रांति या बोल्शेविक क्रांति। अगर दोनों में से कोई भी पूछा तो हम लोग इतना लिखेंगे, अक्टूबर क्रांति किसे कहते हैं या बोल्शेविक क्रांति किसे कहते हैं। अगर आप लोगों को यहाँ तक समझने में कोई भी दिक्कत है तो आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं। हमारा क्लास एट टू साढ़े आठ चलेगा, कितना आठ बजे से साढ़े आठ बजे तक प्रत्येक दिन चलेगा। ये आपका रेगुलर क्लास है, तो आप लोग प्रत्येक दिन हमारे क्लास को अटेंड करना ना भूलें। तो आप लोग इसको समझ लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे आप जानते हैं, और अभी जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं वो अपना अपना पहला अटेंडेंस बना दे। मैं अटेंडेंस सेकेंड अटेंडेंस कुछ ही देर में ले लूँगा, तो आप लोग अपना अपना पहला अटेंडेंस अभी बना दे। जितने भी स्टूडेंट्स क्लास को देख रहे हैं वो सभी स्टूडेंट्स को मैं फिर से कहना चाह रहा हूँ कि वो अपना अपना अटेंडेंस बना दे, जिससे मैं उसका स्क्रीनशॉट ले लूँ। और अपना अटेंडेंस आप नाम से एक बार ही मैसेज करेंगे, दोबारा मैसेज नहीं करेंगे। एक बार सिर्फ आप लिख दीजिएगा, हमें पता चल जाएगा, दोबारा लिखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों नई आर्थिक नीति, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी क्या है, अब हम इसको जानते हैं आगे। तो ये भी आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, न्यू आर्थिक नीति एनईपी, शॉर्ट फॉर्म इसका हो गया क्या, एनईपी, जिसको हम लोग फुल फॉर्म हो गया एनईपी का, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी। अगर आप इसका फुल फॉर्म भी याद रख लेंगे, कभी-कभी फुल फॉर्म भी पूछता है एनईपी क्या है, तो एनईपी हम लिखेंगे न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी क्या है। ये भी आपसे बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि न्यू इलेक्शन इकोनॉमिक पॉलिसी क्या है। तो दोस्तों न्यू आर्थिक नीति की घोषणा कब हुई थी, 1921 ईस्वी में। ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये इंपॉर्टेंट लाइन जो है ऑब्जेक्टिव है। ये आपसे ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि नई आर्थिक नीति की घोषणा कब हुई थी। तो नई आर्थिक नीति की घोषणा नवंबर सॉरी दोस्तों नई आर्थिक नीति की घोषणा उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हुई थी। कब? उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। तो अब हम आगे जानते हैं कि इस नीति में क्या सब थी और क्या सब घोषणा हुई थी इस नीति में। तो हम अब आगे ये सब की चर्चा करते हैं कि नई आर्थिक नीति में क्या थी, क्या इसकी मेन पॉइंट थी। तो आप लोग अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो ये क्वेश्चन आपसे पाँच नंबर में पूछा जाएगा और आपसे पूछे जा, पूछा जाएगा कि नई आर्थिक नीति के, के बारे में लिखे या नई आर्थिक नीति को उल्लेख करें। तो ये आपका एक इम्पोर्टेंस क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम के लिए। तो अब हम लोग हम नई आर्थिक नीति को जानते हैं। तो हम पॉइंट जानते हैं नई आर्थिक नीति के। तो नई आर्थिक नीति की प्रमुख बातें थे किसानों से अनाज लेने के स्थान पर, यहाँ स्थान होगा, आप लोग यहाँ स्थान लिख लेंगे। किसानों से अनाज लेने के स्थान पर एक निश्चित कर लगाया गया। बचा हुआ अनाज किसान का था और किसान उसको मनचाहा यूज कर सकता था, उसको कहाँ रखना है, क्या करना है उस अनाज का, वो किसान कर सकता था। तो किसानों से जो अनाज लेने के बदले उसके स्थान पर एक निश्चित किसानों के लिए कर लगाया गया। ये नए आर्थिक नीति की एक प्रमुख बातें थी।
मैं आप लोगों को एग्जाम में बताता हूँ किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा। आपसे पूछ देगा कि नई आर्थिक नीति के प्रमुख बातों को लिखिए। आप क्वेश्चन बैंक आपके पास है तो आप उसमें लिख सक देख सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। आपको उसमें बताया जाएगा नई आर्थिक नीति के प्रमुख बातों को लिखिए। तो आप लोग लिखेंगे, किसानों से अनाज लेने के स्थान पर एक निश्चित कर लगाया गया और बचा हुआ अनाज किसान का था। किसका? किसान का था। उसके दोस्तों जमीन राज की और फिर भी व्यवहार में जमीन किसान की हो गई। जमीन दोस्तों एक राज की, पहले दोस्तों सब राजा के हाथ में था, लेकिन अब जो है नई आर्थिक नीति में जो रूस में थे वह जम, जम, जमीन जो है राज की थी, फिर भी व्यवहार में वह जमीन किसानों की थी। उसके बाद थर्ड पॉइंट है, किसान से कम कर्मचारी वाले उद्योगों को व्यक्तिगत रूप से चलाने का अधिकार मिल गया। क्या मिल गया दोस्तों? बीस से जो कम कर्मचारी वाले उद्योग थे उसको खुद के रूप में व्यक्तिगत रूप से चलाने का अधिकार मिल गया। पहले ये सब राजा के हाथ में रहता था, उसके बाद नई आर्थिक नीति में ये सब फिक्स हो गई। पहला, किसानों से अनाज लेने के स्थान पर एक निश्चित कर लगाया गया और बचा हुआ अनाज जो है किसानों का था और उसे किसान मनचाहा यूज कर सकता था। उसके बाद दोस्तों जमीन राज की थी, फिर भी व्यवहार में जमीन किसकी हो गई? किसान की हो गई। थर्ड, बीस से कम कर्मचारी वाले उद्योगों को व्यक्तिगत रूप से चलाने का अधिकार मिल गया। ये सब आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी ये भी तो आप लोग इसे पढ़ लेंगे। और मैं अभी और भी बात बताता हूँ कि आपसे ये क्वेश्चन पाँच नंबर में लिखेगा और आपसे पूछेगा नई आर्थिक नीति के प्रमुख बातों को लिखिए। तो मैंने पहला देखा किसानों का अनाज लेने के बदला स्थान पर एक निश्चित कर लगाया गया। उसका जमीन राज की थी परंतु बिहार में जमीन किसानों को हो गई। और थर्ड हमारा है बीस से कम कर्मचारी वाले उद्योगों को व्यक्तिगत रूप से चलाने का अधिकार मिल गया। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और फिर चौथा पॉइंट अब देखते हैं, उद्योगों को विकेंद्रीकरण। क्या है? उद्योगों को विकेंद्रीकरण कर दिया गया और निर्णय और कार्यान्वयन के बारे में विभिन्न इकाइयों की काफ़ी छूट दी गई। उस पहले सभी निर्णय जो है राजा ही और शासक ही लेते थे, लेकिन नई आर्थिक नीति में जो है निर्णय और क्रियान्वयन के बारे में विभिन्न इकाइयों पर खुद के खुद का निर्णय लेने के लिए छूट दी गई और उद्योगों का जो है विकेंद्रीकरण कर दिया गया। उसके बाद दोस्तों विदेशी पूंजी भी सीमित तौर पर आमंत्रित की गई। विदेशी जो पूंजी थी उसको भी सीमित तौर पर आमंत्रित की गई। उसके दोस्तों व्यक्तिगत संपत्ति और जीवन की बीमा भी राजकीय एजेंसी द्वारा शुरू की गई। क्या दोस्तों? व्यक्तिगत संपत्ति पांचवा हो गया आपको विदेशी पूंजी के सीमित तौर पर आमंत्रित की गई। और छठा आपका हो गया व्यक्तिगत संपत्ति और जीवन की बीमा भी राजकीय एजेंसी द्वारा शुरू गई की गई। आदमी के व्यक्तिगत संपत्ति की बीमा जिसको लाइफ इंश्योरेंस बोलते हैं और जीवन की भी बीमा जो है नई आर्थिक नीति में शुरुआत की गई किसके? राजकीय एजेंसी के द्वारा। छह पॉइंट हुआ। अब हम सातवां पॉइंट के तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों इसमें कुछ छूट गया, यहाँ से दोस्तों आपको सातवां छूट गया है इस पेज में, यहाँ तक तो आपका सही है दोस्तों, ये भी सही है, ये छः था और इससे पहले भी मैंने डिस्कस किया यहाँ पर नई आर्थिक नीति, ये भी ठीक था। तो ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां आप लोग लिख लेंगे कि ये जो पेज में है इसको आप कैंसिल कर देंगे और इसमें आप लोग लिख देंगे पहला सातवां पॉइंट में आप लोग इसको जो मैं पीडीएफ दूँ तो इसको आप काट देंगे और सातवां आप लोग लिखेंगे बैंकों जो है दोस्तों बैंक की विभिन्न स्तरों पर बैंक खोले गए। सातवां आप लोग क्या लिखेंगे, विभिन्न स्तरों पर बैंक खोले गए। और आठवां लिखेंगे कि ट्रेड यूनियन यूनियन की अस्थायी सदस्यता समाप्त कर गई। किसका दोस्तों, आठवां आप लोग लिख देंगे ट्रेड यूनियन की अस्थायी सदस्यता समाप्त कर गई। सातवां आपका क्या हो जाएगा, बैंकों को इसमें जो आप लोग लिखिएगा ये ये जो पेज एक्स्ट्रा लग गया इसमें आप लोग लिखेंगे। सातवां आप लोग लिखेंगे विभिन्न स्तरों पर बैंक खोले गए और आठवां लिखेंगे ट्रेड यूनियन की अस्थायी सदस्यता समाप्त कर दी गई। तो ये आपके आठ को जो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे नई आर्थिक नीति के। तो अगर आपसे पूछा कि नई आर्थिक नीति के प्रमुख बातें को लिखे तो आप लोग टोटल एट पॉइंट जो है नई आर्थिक नीति में लिख देंगे तो आपको पाँच का पाँच नंबर मिलेगा। और आप लोगों को मैंने जितना बताया है आप लोगों को उतने लिखना है, उससे भास्ट नहीं लिखना है। तो आप लोग उसको जितना बताएं आप लोग उतना लिख दीजिएगा नई आर्थिक नीति के प्रमुख बातों में, तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और हम अब जानते हैं रूसी क्रांति के क्या प्रभाव पड़े थे। हम अपने इस चैप्टर के अंतिम चरण पर आ चुके हैं। तो अब रूसी क्रांति के प्रभाव, तो मैं आज इस चैप्टर को एंड ही करके अंत करूंगा क्लास को, क्योंकि आज चाहता हूं मैं इस चैप्टर को एंड कर दूं। तो कल हम लोग इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे। तो हम लोग आज इस चैप्टर को एंड कर देंगे। अभी हम लोगों के पास सात मिनट का टाइम और बचा है, तो हम लोग चाहेंगे इस चैप्टर को एंड कर दे। तो हम लोग सात मिनट में देखते हैं एंड कर पाए ना, तो आप लोगों का सात से दस मिनट लग जाएगा, लेकिन दस मिनट के अंदर में ये चैप्टर एंड हो जाएगा। आप लोग को, को मैं अब अस्थिर अस्थिर बता रहा हूँ, आप लोग अस्थिर अस्थिर समझिए। आपको ये भी पूछ क्वेश्चन पूछेगा, यहाँ क्वेश्चन बनता है कि रूसी क्रांति के प्रभाव को लिखे। क्या क्वेश्चन आपसे पूछ देगा, रूसी क्रांति के प्रभाव को लिखे। तो इस क्रांति के पश्चात जो है श्रमिक अथवा सर्वहारा वर्ग का सत्ता के रूप सत्ता रूस में समाप्त हो गई। इस क्रांति के जो प्रभाव हुए उसमें दोस्तों श्रमिक तथा सर्वहारा वर्ग, मतलब दोस्तों जिसमें जो है किसानों जो वर्ग में आते हैं, मैंने सर्वहारा वर्ग क्या है ये पिछले क्लास में समझाया था। तो श्रमिक अथवा सर्वहारा वर्ग की सत्ता रूस में स्थापित हो गई। किसका दोस्तों, श्रमिक और सर्वहारा वर्ग का सत्ता रूस में स्थापित हो गई। उसके बाद रूसी क्रांति के बाद विश्व विचारधारा के स्तर पर दोनों खेमों को विभाजित किया गया। किस पर दोस्तों, विश्व विचारधारा, विश्व के जो विचारधारा थे उसके स्तर पर रूस को दो भागों में विभाजित किया गया, पहला साम्यवादी विश्व और दूसरा पूंजीवादी विश्व। पहला साम्यवादी और दूसरा पूंजीवादी।
तो रूसी क्रांति के पहला उसका था कारण प्रभाव जो हुआ वो क्या हो गया, रूस में जो है श्रमिक और सर्वहारा वर्ग का शासक आ गया। उसके बाद तो विश्व विचारधारा के आधार पर रूसी क्रांति के विश्व को विश्व को विचारधारा के स्तर पर दो खेमों में विचार विभाजित किया गया। पहला साम्यवादी विश्व और दूसरा पूंजीवादी विश्व। ये सब रूसी क्रांति के प्रभाव थे। अब हम थर्ड है इसका प्रभाव, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पूंजीवादी विश्व तथा सेवा सोवियत रूस के बीच शीत युद्ध की शुरुआत हुई। अब ये थोड़ा देर के बाद हम लोग समझेंगे ये शीत युद्ध क्या होता है। इसको थोड़ा देर में हम इसको इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे शीत युद्ध के बारे में। ये शीत युद्ध हम लोग थोड़े देर में डिस्कशन करने वाले हैं, तो सिर्फ आप लोग इसके यहाँ प्रभाव समझे, मैं थोड़ा देर में आप लोगों को शीत युद्ध समझा देता हूँ। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पूंजीवादी विश्व तथा सोवियत रूस के बीच शीत युद्ध की शुरुआत हुई और आगामी चार दशकों तक, कब तक, चार दशकों तक दोनों खेमों के बीच शस्त्रों की होड़ चलती रही। किसमें? शस्त्रों की होड़ द्वितीय विश्व पूंजीवादी विश्व तथा सोवियत रूस के बीच जो है चार दशकों तक खेमों के बीच जो है ये शस्त्रों की होड़, शीत युद्ध की जो शस्त्रों की होड़ थी चार दशकों तक कंटिन्यू चलते रही। उसका चौथा है रूसी क्रांति के पश्चात, यहाँ के छूट गया है आप लोग लिख देंगे, रूसी क्रांति के पश्चात आर्थिक आयोजन के रूप में एक नवीन मॉडल आया। क्या? एक नवीन मॉडल आया। रूसी क्रांति के पश्चात जो है आर्थिक आयोजन के रूप में एक नवीन मॉडल आया। पांचवा, इस क्रांति की सफलता ने एशिया और अफ्रीका, अफ्रीका को भी मुक्ति को भी प्रोत्साहन किया। और एशिया और अफ्रीका में भी शासक थे, इस क्रांति के बाद जो है मुक्ति को प्रोत्साहन मिल गया था रूसी क्रांति के बाद, और वो भी अपने मुक्ति की तरफ आगे बढ़ गए थे एशिया और अफ्रीका। तो हम लोग रूसी क्रांति कितने कारण को जाने, पांच कारण को। एक बार फिर से मैं आप लोगों को रिपीट कर देता हूँ रूसी क्रांति के कारण, बहुतों को दिक्कत होगा तो फिर से एक बार मैं आप लोगों को समझा देता हूँ रूसी क्रांति के कारण। तो सॉरी दोस्तों, रूसी क्रांति के प्रभाव, रूस क्रांति के बाद क्या सब प्रभाव पड़ा रूस में, ये सब आपको मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ। तो इस क्रांति के पश्चात जो है श्रमिक अथवा सर्वहारा वर्ग जो है सत्ता के रूप में स्थापित हो गया। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा कि रूसी क्रांति के प्रभाव को लिखे तो हम पहला लिखेंगे इस क्रांति के पश्चात श्रमिक अथवा सर्वहारा वर्ग जो है सत्ता के रूप में स्थापित हो गया। दूसरा, रूसी क्रांति के बाद जो है विश्व विचारधारा के स्तर पर दो खेमों में बट गया। किस पर दोस्तों? विश्व विचारधारा के स्तर पर रूस जो है दो खेमों में बट गया, पहला साम्यवादी विश्व और दूसरा पूंजीवादी विश्व। थर्ड दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात पूंजीवादी विश्व तथा सोवियत रूस के बीच जो है शीत युद्ध की शुरुआत हुई और आगामी चार दशकों तक दोनों खेमों के बीच शस्त्रों की होड़ चलती रही। चार दशकों तक, एक दशक तक नहीं दोस्तों, चार दशक मतलब दोस्तों चार सौ वर्षों तक, सो ये चार दशक मतलब दोस्तों चालीस वर्षों तक दोनों खेमों के बीच जो है ये शस्त्रों की होड़ चलती रही द्वितीय विश्व युद्ध के बाद।
ये अभी हम लोग पढ़ रहे हैं रूसी क्रांति के बाद रूस में क्या प्रभाव पड़ा है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। ये भी आपसे 5 नंबर में या 2 नंबर में पूछ देगा कि रूसी क्रांति के किन्हीं दो प्रभाव को लिखे या रूसी क्रांति के प्रभाव को लिखे। अगर दो प्रभाव के बारे में पूछा तो आपसे 2 नंबर में पूछेगा और ज़्यादा प्रभाव के बारे में पूछा तो ये आपसे 5 नंबर में पूछेगा। तो द्वितीय विश्व के बाद युद्ध के बाद जो है पूंजीवादी विश्व तथा सोवियत रूस के बीच शीत युद्ध की शुरुआत हुई और आगामी 4 दशकों तक दोनों खेमों के बीच ये शस्त्रों की ओर चलती रही। उसके बाद दोस्तों रूसी क्रांति के पश्चात जो है आर्थिक आयोजन के रूप में एक नवीन मॉडल आया और इस क्रांति की सफलता ने एशिया और अफ्रीका को भी मुक्ति की ओर प्रोत्साहन किया। तो ये इंपॉर्टेंस हुआ। अब आप लोगों को मैं समझाता हूँ ये शीत युद्ध क्या होता है जो हम लोग यहाँ पढ़ रहे हैं शीत युद्ध। तो मैं आप लोगों को ये शीत युद्ध समझा देता हूँ। ये आपसे दो नंबर में पूछा भी जाता है कि शीत युद्ध क्या होता है। तो शीत युद्ध दोस्तों ये एक वैचारिक युद्ध था। क्या दोस्तों ये एक वैचारिक युद्ध था जिसमें पूंजीवादियों गुट तथा नेता संयुक्त राज्य अमेरिका तथा साम्यवादी गुट के नेता सोवियत रूस था। इसका जो नेता है वैचारिक, ये कैसा युद्ध था? ये एक वैचारिक विचार का जो अपने एक दूसरे का विचार होता है उसका युद्ध था, जिसमें पूंजीवादी गुट का नेता संयुक्त राज्य अमेरिका और साम्यवादी गुट नेता सोवियत रूस था। सोवियत रूस जो है साम्यवादी गुट का था और पूंजीवादी गुट का जो नेता था वो कौन था? संयुक्त राज्य अमेरिका। ये दोनों के बीच जो है एक वैचारिक युद्ध जो है चलता रहा। कब तक? 40 दशकों तक। उसके बाद सोवियत संघ के विघटन दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में कब हुई थी? ये भी आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ये आप लोगों के लिए एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था? तो सोवियत संघ का विघटन दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा कि सोवियत संघ के विघटन कब हुआ था तो हम लिखेंगे सोवियत संघ का विघटन दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। तो इस टॉपिक के साथ आप लोगों का ये जो क्लास था हमारा चैप्टर सेकेंड हिस्ट्री का, ये खत्म होता है। क्या हिस्ट्री का सेकेंड चैप्टर आज की क्लास के साथ आपका खत्म होता है। अब हम लोग कल के क्लास में जो डिस्कस करेंगे वो हमारा है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस चैप्टर का। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी देखेंगे और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी इस चैप्टर को देखेंगे। तो कल की क्लास में हम लोग क्या देखेंगे? कल की क्लास में हम इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी देखेंगे। और यहाँ तक में किसी भी स्टूडेंट्स को कोई भी प्रॉब्लम है तो वो मैसेज कर सकते हैं। और सभी स्टूडेंट जितने जितने स्टूडेंट्स यहाँ तक देखे हैं वो अपना अपना एक बार अटेंडेंस फिर से मैसेज कर दे। मैं आप लोगों को कुछ देर आप लोगों को टाइम देता हूँ, एक सेकेंड तक मैं आपको अभी क्लास चलेगा तो आप लोग जल्दी जल्दी अपना अटेंडेंस बना दे और अपना अटेंडेंस एक बार बनाएंगे। उसके बाद जो आप लोग हमें व्हाट्सएप करेंगे, आप लोग हमें पर्सनल नंबर पर मैसेज करेंगे, तो आप लोग जो वहाँ मैसेज करेंगे वहाँ अपने नाम के साथ मैसेज करेंगे। किसके साथ? तो वहाँ आप लोग अपने नाम के साथ मैसेज करेंगे।
और आप लोग जब नाम के साथ मैसेज करेंगे, अगर मैच करेगा तो मैं आप लोगों को इसका पीडीएफ भेज दूंगा। तो कल के क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स जो नहीं भी अटेंड कर रहे हैं, आप लोग उसको बता देंगे कि कल हम लोग इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सेकेंड चैप्टर हिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों ही कल के क्लास में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो आप लोग कल के क्लास के लिए तैयार रहें। तो मिलते हैं कल फिर एक नई क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय। और आप लोगों को मैंने अभी तक जितना पढ़ाया है आप लोग उतना पढ़ लेंगे, और मैंने जो मैथ का वीडियो ग्रुप में शेयर किया था आप लोग उसे देख लेंगे, क्योंकि वो दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंस है जो मैं कल से मैथ्स का क्लास आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। तो चलिए तब तक के लिए बाय।